Hello friends, Lotus Ayurveda India के प्रेगनेंसी केयर में आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको मैं बताने जा रहा हूं जुड़वा बच्चों की चाहत रखने वाले इसे जरूर देखें। इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दूं, आपने हमारे YouTube channel Lotus Ayurveda India को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से आपके प्रेगनेंसी से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आते हैं जिसे आप अपनाकर आप और आपका बच्चा स्वस्थ रह सकते हैं। जुड़वा बच्चे, एक शोध के अनुसार 200 स्त्रियों में से सिर्फ एक स्त्री ऐसी होती है जिसे जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। ये जुड़वा बच्चे दो तरह के होते हैं। पहला, दोनों एक लिंग के और दूसरा विपरीत लिंग के। एक लिंग के बच्चे ज़्यादातर एक ही तरह के कद, शक्ल और स्वभाव के होते हैं, किंतु कुछ विपरीत लिंग वाले बच्चे ऐसे हैं जिनकी शक्ल आपस में तो क्या घर के किसी भी सदस्य से नहीं मिलती है। जुड़वा बच्चे दो प्रकार से होते हैं। एक अण्डज यानी अभिन्न जुड़वा। जब कोई स्त्री अपनी अण्डकोशिका में एक पुरुष के शुक्राणु के होने से गर्भवती होती है और जब वो शुक्राणु उसकी अण्डकोशिका में दो कोशिकाओं में बट जाए तो इससे उस स्त्री को जुड़वा बच्चे जन्म लेते हैं, जिसे एक अण्डज कहा जाता है, क्योंकि ये एक अंडे में एक शुक्राणु के दो हिस्सों में बंटने की वजह से हुआ है। ये जुड़वा बच्चे स्त्री पुरुष के एक बराबर के सहवास क्रिया में ही हो जाते हैं। स्त्रियों की डिंबाशय में हर महीने एक नए डिंब यानी अंडकोशिका का निर्माण होता है, वहीं पुरुष शुक्राणु अनगिनत होते हैं। संयोगवश कभी-कभी स्त्रियों में दो अंडकोशिका का प्राकृतिक रूप से निर्माण हो जाता है, जिनमें दो अलग-अलग शुक्राणु के दो बच्चे जन्म लेते हैं। ये बच्चे थोड़े-थोड़े समय के अंतर पर पैदा होते हैं। द्विअंडज यानी भ्राति जुड़वा। जब स्त्री दो अलग-अलग पुरुषों के शुक्राणु से दो अलग-अलग अंडकोशिका में शुक्राणु को निषेचित करती है तो उसके गर्भ में दो अंडे बनते हैं, जिससे उसे जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं, जिसे द्विअंडज कहा जाता है, क्योंकि इसमें दो अलग-अलग शुक्राणु के दो अलग अंडे बनते हैं।
क्योंकि अभिन्न जुड़वा एक ही शुक्राणु के दो हिस्सों में बंटने की वजह से होते हैं, तो इनकी शक्ल, कद और स्वभाव भी समान होते हैं। किंतु भ्रातृ जुड़वा अलग अलग अंडे के होने के वजह से एक दूसरे से अलग होते हैं, जिससे उनकी आदतें और शक्लें एक दूसरे से नहीं मिलती। फ्रेंड्स, जुड़वा बच्चे पाने के लिए जरूरी आहार। जब किसी स्त्री के पेट में जुड़वा बच्चे होते हैं तो उन्हें इस बात का कई महीनों के बाद पता चलता है। इस स्थिति में पेट का आकार सामान्य से ज़्यादा बड़ा हो जाता है। इसके बाद गर्भवती स्त्री जुड़वा बच्चों के दिल की धड़कन सुनकर भी इस बात का पता लगा सकती हैं। एक बात ध्यान रखें कि अगर किसी स्त्री को जुड़वा बच्चे हो रहे हैं तो वो कभी भी अपने घर पर प्रसव ना कराएं। अगर आप भी जुड़वा बच्चे पैदा करना चाहती हैं तो आप अपनी किस्मत या जिन के भरोसे ना बैठें, क्योंकि कुछ ऐसे पौष्टिक आहार भी हैं जो आपके इस सपने को आसानी से पूरा करने में आपकी मदद करते हैं। इस बात पर पूरी तरह से शोध हुई है और उसी के आधार पर हम आपको ऐसे आहारों के बारे में बता रहे हैं जिनके नियमित सेवन से आपको जुड़वा बच्चा पैदा होने के अवसर बहुत हद तक बढ़ जाते हैं। ये आहार निम्नलिखित हैं। Folic acid. जब आहार पर शोध हो रही थी तो जुड़वा बच्चों के जन्म और आहार में फोलिक एसिड को साथ में रखकर देखा गया। अध्ययन में ये पाया गया कि फोलिक एसिड शुक्राणु को दो हिस्सों में बांटने में सहायक है, जिससे अभिन्न जुड़वा होने की संभावना बनती है। तो आप अपने आहार में बीन्स, पालक और चुकंदर को जरूर शामिल करें। आपको जुड़वा बच्चे होने के अवसर बहुत हद तक बढ़ जाते हैं। जिमीकंद। अफ्रीका की एक जनजाति है जिसका नाम है यारूबा। इस जनजाति में देखा गया है कि इन्हें ज़्यादातर जुड़वा बच्चे ही पैदा होते हैं। इस अद्भुत बात को पता लगाने के लिए शोध की गई, जिसमें पाया गया कि ये अपने आहार में जिमीकंद का सबसे अधिक सेवन करते हैं। जिमीकंद में एक रसायन होता है जो हाइपर ओव्यूलेशन में मददगार सिद्ध होता है।
कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट से ओव्यूलेशन की क्षमता बहुत हद तक बढ़ जाती है। तो अगर आप जुड़वा बच्चे चाहते हैं तो आप खाने में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को जरूर शामिल करें, जिसके लिए आप साबुत अनाज, बीन्स और हरी सब्जियों का सेवन अधिक से अधिक करें। डेयरी उत्पाद। हर डेयरी उत्पाद में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है। कैल्शियम न सिर्फ हड्डियों के लिए बल्कि प्रजनन प्रणाली के लिए बहुत लाभदायी है और इसे स्वस्थ रखता है। इसीलिए जो स्त्रियां दूध पीती हैं उन्हें जुड़वा बच्चे होने की 5 गुना ज़्यादा संभावना होती है। इसीलिए महिलाओं को जुड़वा बच्चे पाने के लिए दूध, चीज़, मक्खन, पनीर और दही का अधिक सेवन करना चाहिए। तो ये थे फ्रेंड्स जुड़वा बच्चों की चाहत रखने वाले, इसे जरूर देखें। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी से संबंधित आप कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के द्वारा आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से आपके लिए प्रेगनेंसी से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिसे आप अपनाकर आप और आपका बच्चा स्वस्थ रह सकते हैं। तो स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। धन्यवाद।